और महा गडबंधन को लेकर आज मायवती पहली बार बोली। मायवती ने कहा अगर सम्मान जनक सीचे मिलेंगी तभी महा गडबंधन होगा। वरना बीएसपी अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ेगी। मायवती चंद शेखर के साथ विष्टों पर भी बोली। मायवती ने कहा कि उनका चंद शेखर से किसी तरह का विष्टा नहीं। इतना ही नहीं मायवती ना आज बीजेपी सरकार पर भी हमला बूला और कहा कि लगतार बढ़ रही तेल की खीमतों ने जनता की कमर तोड़ कर लग भी। मूदी के खलाफ महा गडबंधन की कोशिशों को आज मायवती ने फिर जटका दे दिया। मायवती ने साफ कर दिया कि वो गडबंधन की बिना भी चुनाव लड़ने की तयारी कर चुकी है। इससे पहले मायवती बैंक कर्ज के लिए कॉंग्रस को जिम्मेदार बता कर रहूल को निशाने पर ले चुकी है। गडबंधन करके जो चुनाव लड़ने की भी बात कही जा रही है तो इस सम्मझ में भी हमारी पार्टी का सुरू से ये क्लियर कट स्टेंड रहा है। हमारी पार्टी कोई गडबंधन के खिलाफ नहीं है, समझोते के खिलाफ नहीं है। कि हमारी पार्टी किसी भी पार्टी के साथ किसी भी चुनाव में तभी कोई चुनावी समझोता वे गडबंधन आदी करेगी जब हमारी पार्टी को समझोते वे गडबंधन में सम्मान जनक सीटे मिलती हैं। जब हमारी पार्टी को समझोते वे गंडबंदन में सम्मान जनक सीथे मिलती हैं, वरना फिर हमारी पार्टी अकेले ही चुनाब लड़ना जादा भैतर समर्ती है। लोग अपने राजनितिक स्वार्थ में, तो कुछ लोग अपने बचाओं में, तथा कुछ लोग अपने आपको नोजवान दिखाने के लिए भी, यंग दिखाने के लिए भी, जबर्दस्ती का मेरे साथ कभी भाई भेहन का, तो कभी बुआ भतीजे का, एक सोची समझीर रन पीडन कांड, जिसमें शामिल में बीजेपी की रननेती के तहट, अभी-अभी रिया हुआ व्यक्ती भी, समाद में अपनी इन सब कम्यों पर परदा डालने के लिए, अब वह भी अपना जबर्दस्ती का मेरे साथ बुआ वे खून का रिस्ता बता रहा है, इसलिए ऐसे इस स्वार्थी किसम के संक्षनों वे तत्वों से भी इन वर्गों के लोगों को जरूर साब धान रहना चाहिए इससे पहले मायावती ने मीडिया को अपना बंगला दिखाया, मायावती ने सरकारी आवास छोड़ने के बाद यालिशान बंगला बनवाया है ये बी-एस-पी के राश्ट्री अध्यक्ष मायावती का नया पता है नौ मॉल एवन्यू और काफी ज़्यादा भवे मकान है जिस तरह का 13-A मॉल एवन्यू घर था मायावती का उसी तरह का डिजाइन इस घर में बनाया गया है और जो पोठिको जिस तरह का उस घर में दिखाई देता था वैसी पोठिको है यहां भी मायावती की मूर्तिया लगी हुई है पीछे जो लॉन है उसमें गौतम बुथ की मूर्तिया लगी है और रेट सेंड स्टोन का इस्तमाल इस घर में भी किया गया है जो कहा जाता है कि मायावती को बहुत पसंद है मायावती के इस 9 मौल एवनियू में भी जिती बार मायावती चार बार यूपी की मुख्यमंत्री बनी तो चारों के मूरल्स यहाँ पे आपको दिखाई देंगे जैसे 13A मौल एवनियू के बंगले पर थे यह देखे जब मायावती पहली बार 3 जून 1995 को उन्होंने मुख्यमंत्री की शपत ली तब कि यह फोटो है उसके बाद यह देखे दूसरी बार जब बनी 97 में तब वो शपत ले रही है मायावती ने सालिशान बंगले के लिए उन लोगों का शुक्रिया आदा किया जिन्होंने उन्हें गिफ्ट दिये थे जो पैसा मुझे सीधा किफ्ट के दरिये मेरे लोगों ने दिया है तो मुझे उस पैसे को इधर उधर खराब करने की बजाए और तो फिर मैंने दिल्ली में भी और लखनों में भी उसी पैसे से तो ये मकान खरीदा बनाया मैं बीजे पी का भी थैंक सदा करती हूँ ना मुझे ये CBI के जरीए फसाते और ना मेरे पास ये गिस्ट के जरीए पैसा आता और ना मेरा लखनों और दिल्ली में ये जो मकान बना है ये कोई बड़ा भारी नहीं है है तो ये रहने लाइक है लेकिन इस बंगले में तो मैं और पार्टी का कारिये चले मयवती का दावा है कि वो तो इसमें रहेंगी ही लेकिन बंगले के जादा तर हिस्से का इस्तेमाल पार्टी के कामकाज ही लिये होगा